Hi friends, I am Bhagyashree and welcome to cook with Shagun. Friends, आपने बहुत सारे chocolate cake अब तक खाए होंगे, पर आपने इस तरह का chocolate cake कभी नहीं खाया होगा। तो आज हम जो chocolate cake बनाने जा रहे हैं वो है फिल्ड chocolate cake, यानी कि इसके अंदर जो हम आइसिंग करने वाले हैं वो बहुत ही अलग तरह की आइसिंग करने वाले हैं। तो हम किस तरह की आइसिंग इसमें करेंगे वो देखते हैं आगे इस वीडियो में। और ये cake हम बना रहे हैं बिना आटा बिना मैदे के। तो चलिए कैसे ये cake बनता है देखते हैं आगे इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे एक बड़ी सी कढ़ाई ली है और उसके अंदर नमक डाला है और एक छोटा सा स्टैंड भी रख लिया है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, ढक्कन ढकने के बाद इसको 15 मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पे इसको प्रीहीट करने के लिए छोड़ देंगे। दूसरी तरफ हम cake का बैटर तैयार करेंगे। तो यहाँ पे हम मैदे से cake नहीं बना रहे हैं, तो यहाँ पे मैंने बोन बोन बिस्किट लिए हैं जो chocolate cream वाले आते हैं वो। तो यहाँ पे मैंने दो पैकेट लिए हैं और ये दो पैकेट है जो 200 ग्राम है। तो इन सबको हम एक बड़े से बाउल में डाल देंगे। तो बस आप इस बिस्किट के छोटे-छोटे टुकड़े कर लीजिए और उसके बाद एक अच्छा सा इसका पाउडर तैयार कर लीजिए मिक्सी जार में डाल के। तो बस हम तैयार कर लेते हैं पहले। यहाँ पे मैंने बिस्किट का पाउडर तैयार कर लिया है, तो इसको बड़े से बर्तन में डाल दूँगी और हमें एकदम इसको फाइन पीसना है। इसके अंदर छोटे-छोटे बिस्किट के टुकड़े ना रहे, आप ध्यान रखना। तो हम यहाँ पे एक कप मिल्क ले रहे हैं और ये मिल्क से ही हम बैटर तैयार करेंगे। तो आप थोड़ा-थोड़ा करके दूध इसमें डालिए और मिलाते जाइए। बस बैटर तैयार हो चुका है। अब हम इसमें क्या करेंगे, पाँच ग्राम यहाँ पे फ्रूट सॉल्ट लिया है और उस फ्रूट सॉल्ट के ऊपर हम एक बड़ा सा चम्मच दूध डालेंगे। इससे क्या होगा कि जो ये फ्रूट सॉल्ट है वो एक्टिव हो जाएगा। तो दूध डालने के बाद अच्छी तरह से इस, इसको मिक्स करना है, हमें इसको ओवर मिक्स नहीं करना है वरना हमारा cake अच्छी तरह से फूलेगा नहीं। तो अच्छी तरह से हल्के हाथों की मदद से आप इसको मिक्स कर लीजिए। तो यहाँ पे मैंने पहले से ही cake टिन को ऑयल की मदद से ग्रीस कर लिया था और डस्ट कर लिया था मैदे की मदद से। तो उसके अंदर जो बैटर था वो डाल दिया था और उसको दो तीन बार टैप भी किया था। उसके बाद जो प्री हीटेड कढ़ाई थी हमने उसमें हमारा cake टिन रख दिया है। अब हम cake को यहाँ पे 40 से 45 मिनट के लिए बेक होने के लिए छोड़ देंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे। तो 45 मिनट के बाद हमारी cake बिल्कुल रेडी हो चुकी है।
पूरी तरह से अंदर से भी पक चुकी है। तो यहाँ पे टूथपिक की मदद से मैं चेक कर रही हूँ तो cake बिल्कुल पक चुकी है। अब हमें इस cake को क्या करना है, बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर आने देना है, उसके बाद ही हम इसको अनमोल्ड करेंगे। तो देख सकते हो वो इजीली अनमोल्ड हो चुका है और एकदम सॉफ्ट बढ़िया सा cake भी रेडी हो चुका है। cake फ्रॉस्टिंग के लिए यहाँ पे मैंने एक कप व्हिपिंग cream ली है और इसको हमें अच्छी तरह से बीट करना है जब तक स्टिपिक ना आ जाए। उसके अंदर मैंने दो बड़े चम्मच कोको पाउडर भी डाला था और ये मेरी cream है, एकदम sweet है तो यहाँ पे मैंने शुगर नहीं ऐड की है। तो कोको पाउडर डालने के बाद हम अच्छी तरह से इसको बीट कर लेंगे। अगर आपकी व्हिपिंग cream परफेक्ट बीट नहीं होती, उसमें स्टिप पिक नहीं आते तो उसका भी आपको डाउट क्लियर हो जाएगा। आप मेरी चैनल पे जाके इसके पहले वाला वीडियो भी देख सकते हो। तो मैंने परफेक्ट उसमें टिप्स और ट्रिक्स बताई है कि कैसे व्हिपिंग cream को बीट करते हैं। तो यहाँ पे हमारी व्हिपिंग cream बीट हो चुकी है। आप देख सकते हो कि उसमें लेयर भी आने हो, शुरू हो चुके हैं और यहाँ पे बढ़िया सा cream हमारा बीट हो चुका है। तो आज हम कुछ अलग तरह सा cake बना रहे हैं तो इसके लिए हमें क्या करना है, हम एक मूस तैयार कर लेंगे। तो मूस तैयार करने के लिए यहाँ पे मैंने एक सॉस पैन लिया है और उसमें एक कप मैंने मिल्क डाला है और वन फोर्थ कप यहाँ पे व्हिपिंग cream डाली है और चार बड़े चम्मच यहाँ पे मैंने शुगर भी ऐड की है और इसके अंदर दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड किया है। इससे क्या होगा कि हमारा मूस बहुत अच्छा बनेगा। तो इन सबको हम अच्छी तरह से मिला लेंगे, उसके बाद ही हम इसको गैस पे रखेंगे। और यहाँ पे मैंने हाफ कप मिल्क chocolate भी लिया है, आपके पास डार्क chocolate हो तो आप वो भी ले सकते हो। तो अब हमें इसको क्या करना है, गैस पर चढ़ाएंगे और यहाँ पे गैस की आंच हमें बिल्कुल लो रखनी है और इसको ऐसे चलाते जाना है और पकाना है। शुरुआत में हम दो मिनट इसको लो फ्लेम पे पकाएंगे, उसके बाद चार पाँच मिनट के लिए इसको हम मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। और आप जैसे जैसे इसको पकाते जाओगे तो वो थोड़ा सा गाढ़ा होने लगेगा। तो करीबन पाँच छः मिनट के अंदर तो ये मूस रेडी हो जाता है। तो आप देख सकते हो ये कितना गाढ़ा हो चुका है और ये जब ठंडा होएगा तो उससे भी ज़्यादा ये गाढ़ा हो जाएगा। आप चाहो तो इसमें डार्क chocolate भी ऐड कर सकते हो। तो हमारा मूस भी रेडी है। तो यहाँ पे गैस हम बंद कर देंगे और इसको बिल्कुल ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। तो हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं और दूसरी तरफ हमारा cake भी बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तो हमें क्या करना है, जो ऊपर का पोर्शन है उसको हम कट कर लेंगे।
टॉप पोर्शन हटाने के बाद आपको क्या करना है, आपने जिस साइज़ का cake तैयार किया हो उससे थोड़ा सा छोटा वाला cake का रिंग ले लीजिए और या तो इस तरह से आप प्लेट भी ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे ऐसी छोटी सी प्लेट ली है। तो चाकू की मदद से यहाँ पे हम निशान बना लेंगे। उसके बाद हमें जो cake के बीच का जो भाग है उसे हमें निकालना है। यहाँ पे हमें एक गड्ढा करना है। तो बस इसी तरह से निशान करने के बाद चाकू की मदद से हम अच्छी तरह से बीच में एक जगह बना लेंगे। जैसे आप देख रहे हो वीडियो में, उस तरह से आप करना। और यहाँ पे जो chocolate मूस था वो भी एकदम ठंडा हो चुका है, तो आप इसको एक बार चला लीजिए, उसके बाद ही इसको cake में फिल करिए। तो यहाँ पे मूस पहले से भी ज़्यादा थोड़ा सा गाढ़ा हो चुका है और इसको हम cake में फिल करेंगे। आप देख सकते हो कि देखने से ही हमें मुंह में पानी आ जाता है। ये बहुत बढ़िया सा टेस्टी cake बना था, तो आप एक बार ज़रूर इसे घर पे ट्राई करना। और जो टॉप पोर्शन था उसको भी मैंने इस तरह से ऊपर से कवर कर लिया है और पूरे cake को हम व्हिपिंग cream से कवर कर लेंगे। तो जो हमने कोको पाउडर डाल के व्हिपिंग cream तैयार की थी उसको इस तरह से पूरा cake के ऊपर कवर कर लेंगे। तो बस इस तरह से cake को कवर कर लीजिए cream की मदद से, और आपके पास स्क्रैपर हो तो स्क्रैपर या इस तरह से प्लास्टिक की सीट की मदद से cream को अच्छी तरह से फैला लीजिए, यानी कि cake को शेप दे दे दीजिए। तो आप देख सकते हो कि बहुत ही बढ़िया सा फिनिशिंग इससे आया है। अगर आपको देखना है कि बिना cake टूल्स के भी cake को कैसे सजाया जाता है, बिना नोज़ल के भी कैसे सजाया जाता है, तो आप उस तरह के भी वीडियो मेरी चैनल पे देख सकते हो। तो आप ज़रूर एक बार मेरी चैनल पे जाके वो भी वीडियो देख लेना। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरह से cake को फिनिशिंग दे दिया है और जो अंदर से हमने cake निकाला था उसके मैंने क्रम्स बना लिए हैं और इसको चारों ओर अच्छी तरह से मैं सजा लूँगी। इस तरह से आप पूरी जो cake है उसको भी cake क्रम से अच्छी तरह से सजा सकते हो। बची हुई व्हिप cream को मैंने पाइपिंग बैग में भर लिया है और यहाँ पे मैंने नोज़ल लगा ली है, उसकी मदद से मैंने यहाँ पे डिज़ाइन तैयार की है। अगर आपके पास कोई भी नोज़ल ना हो तो घर पे नोज़ल को कैसे बनाया जाता है उसका भी वीडियो मेरी चैनल पे है, तो वो आप देख सकते हो। और ये cake बहुत ही यमी बना था, आप घर पे इसे ज़रूर ट्राई करना, आपके घर वालों को, बच्चों को, सबको ये cake बहुत पसंद आएगा। और बीच में यहाँ पे मैं chocolate स्प्रिंकल भी डाल रही हूँ, इससे cake थोड़ा सा अच्छा लगेगा। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक करें और बहुत सारा इसे शेयर करिए। Thank you for watching.